नमस्कार, आज के इस कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पूरे देश में महात्मा गांधी की डेढ़ सौवीं जयंती मनाई जा रही है। जगह जगह व्याख्यान हो रहे हैं, सेमिनार हो रहे हैं और गांधी दर्शन, गांधीवादी विचारधारा की चर्चा हो रही है। गांधी जी जो कि स्वतंत्रता आंदोलन के अग्रणी नेता थे, आध्यात्मिक और राजनैतिक नेता बनकर उभरे और जिन्होंने लोकतंत्र में अंतिम व्यक्ति की भागीदारी सुनिश्चित करने का प्रयास किया। महात्मा गांधी के इसी विषय पर बातचीत करने के लिए आज हमने स्टूडियो में आमंत्रित किया है, जो हमारा विषय है Gandhi Darshan Aur loctantrik Mulya. इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है प्रोफेसर विपिन कुमार राय सर को, जो कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय में राजनीति विज्ञान विभाग में प्रोफेसर हैं, और एम एन रज़वी साहब को, जो कि आरडीएस कॉलेज में इतिहास विभाग में प्राध्यापक के रूप में कार्यरत हैं। आप दोनों का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। गांधी जी जो कि एक विचारक थे, एक चिंतक थे और उन्होंने लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना के लिए अपना सारा जीवन व्यतीत कर दिया। सत्य और अहिंसा के सिद्धांत पर चलकर उन्होंने हमारी जनता को दासता से मुक्ति दिलाई। तो सर, सबसे पहले हम यह जानना चाहेंगे कि लोकतांत्रिक मूल्य आखिर है क्या और इसका क्या महत्व है एक हमारे लोकतांत्रिक देश में।
भारत आज दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। गांधी जी लोकतंत्र के मर्म को बहुत नज़दीक से समझते थे। लोकतांत्रिक व्यवस्था जो आम जनों के सहमति पर आधारित होती है, जिसमें स्वतंत्रता, समानता, समता, शोषण, अन्याय ये सब का अंत और सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की स्थापना, जिसमें सभी लोगों को अपनी इच्छा अनुसार अपनी व्यवस्था चलाने का हक मिलता है, इन मूल्यों को की स्थापना के लिए पूरे गांधी का जीवन संघर्ष, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास और उनका जीवन दर्शन इसी पर आधारित है। और गांधी ने अपने जितने भी कार्यक्रम साउथ अफ्रीका से लेकर के और भारत में किए, जितने भी आंदोलन जितने प्रकार के हुए, सभी में लोकतांत्रिक मूल्यों का पुट मिलता है। उनका जो है असहयोग, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो या चंपारण में पहला प्रयोग हो, उन सभी चीज़ों में हम देखते हैं कि गांधी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो सत्य, साध्य और साधन की पवित्रता को ध्यान में रखते हुए वास्तविक तरीके से भारत की आम जनता, सबसे गरीब और सबसे उपेक्षित जनता के हितों का भी ख्याल रखते हैं और पूंजीवादी को भी, जो पूंजीपतियों को भी इस ढंग से नहीं मरोड़ने का प्रयास करते हैं, जिसने जैसा मार्क्स ने अपनी संकल्पना ने कहा। गांधी किसी के हृदय एक आध्यात्मिक गुरु के रूप में, आध्यात्मिक चिंतक के रूप में वो प्रवेश करके और चाहते हैं कि उसके जीवन और सोच में बदलाव आवे और उसको करके उन्होंने अपने सत्य और अहिंसा के मार्ग पर खुद दिखाया। इसलिए गांधी जीवन दर्शन हो गया और भारत ही नहीं दुनिया के तमाम देशों में जहां आज परमाणु भट्टी के जो पर बैठा हुआ राष्ट्र गांधी की ओर लौट कर देख रहा है। और आइंस्टीन का कहना सही था कि हम भविष्य में यह कल्पना करेंगे कि हाड़ मांस का लोथड़ा व्यक्ति कोई गांधी के रूप में पैदा लिया होगा किसी सदी में, जो दुनिया को ये जीवन दर्शन दिया, जिस पर पूरी दुनिया चिंतन मनन में 150वीं वर्षगांठ पर व्यस्त है।
जी।
इसलिए राजनीतिक मूल्यों के संदर्भ में गांधी तो भारत की जीवन की पद्धति और शैली है, और भारत की जनता में आज भी गांधी पूर्णतः जीवित रूप में काम कर रहा है।
जी। जी, जैसा कि गांधी जी का कहना था कि यदि तुम समाज में बदलाव चाहते हो तो स्वयं में बदलाव लाने की ज़रूरत है, और उन्होंने व्यवहारिक ज्ञान को, व्यवहारिक पक्ष को बहुत महत्व दिया। तो सर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि एक साधारण बालक मोहनदास ये किस प्रकार महात्मा गांधी बना और उसके जीवन में किस-किस तरह की चीज़ों का प्रभाव पड़ा, किस तरह के प्रोसेस से, प्रक्रिया से वो गुजरे और उन्होंने अपने व्यक्तित्व में एक ट्रांसफॉर्मेशन जो लाया, वो उसका क्या मतलब था?
भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में गांधी को महात्मा के रूप में समझना मुश्किल है, आसान नहीं। लेकिन मोहन के रूप में समझना और जानना आसान है और हमें ख़ास तौर से मोहन के रूप में और एक आम आदमी के रूप में हम गांधी को समझे तो शायद हम सबके लिए ज़्यादा अच्छा होगा।
जी।
मोहन, जिसका जन्म गुजरात में हुआ, अपने माता वैष्णव धर्म की मानने वाली माता के गोद में पले बढ़े, फिर भारतीय दर्शन में जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इनसे उनका जो सत्य और अहिंसा के विचार उनके सामने आए।
जी।
फिर यहाँ से जब स्कूली शिक्षा समाप्त कर इंग्लैंड की ओर जाते हैं, बैरिस्टर की पढ़ाई करते हैं वहाँ, और जब वहाँ जाते हैं तो वहाँ पे एक पाश्चात्य चिंतन उनको देखने को और सुनने को और पढ़ने को मिला, और ख़ास तौर से फ्रांस की क्रांति, जिसने पूरी दुनिया में क्रांतिकारी विचार दिए, इक्वलिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी, इसने पूरी दुनिया को झकझोर दिया।
जी।
गांधी एक तरफ बैरिस्टर जो लीगल स्टडीज करके आए थे, भारत में लौटे और यहाँ लौटने के बाद उनका जो बैरिस्टर का जो प्रारंभिक लाइफ वो उसमें सफल नहीं थे।
हम्म, हम्म।
लेकिन अब्दुल्ला भाई कंपनी ने अपने कानूनी लड़ाई के लिए जब उनको साउथ अफ्रीका लेके जाते, बॉम्बे से डरबन का जो सफ़र है और फिर डरबन से प्रिटोरिया का जो सफ़र है, देखिए यहाँ पे बड़ी एक अद्भुत बात समझ में आ रही है।
जी।
गांधी यहाँ समानता की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है। गांधी एक आम आदमी है, बैर पर अंग्रेजी शिक्षा हासिल करके आया है, लेकिन साउथ अफ्रीका के डरबन से प्रिटोरिया, प्रिटोरिया से जोहान्सबर्ग का जो सफर है, उस सफर में उनके साथ जो व्यवहार किया जाता है, उनको फर्स्ट क्लास के डब्बे में जब टिकट उनके पास है तब भी उनको बैठने नहीं दिया, धक्के मार के उनको बाहर निकाल दिए जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। उन्होंने अपने व्यक्तिगत अनुभव के साथ समाज के जनता के अनुभवों को भी समझा, उसके दर्द को समझा।
तो जी समानता के अधिकार, समानता के अधिकार को वहां पे उन्होंने स्थापित करने की कोशिश की वहां पे कि मैं भी एक मानव हूं और मुझे समानता का अधिकार मिलना चाहिए, और उसकी वहां पे लड़ाई लड़ी फिर उन्होंने।
जी। हाँ। जी। जी।
तो पहली मीटिंग जो उनकी है समानता की लड़ाई है। उसके बाद वहां पे भारतीयों का पंजीकरण का जो मुद्दा आया।
जी, साउथ अफ्रीका में जो उनका सफ़र शुरू हुआ समानता की लड़ाई के लिए, रंग भेद की जो नीति थी और उस पर उनका जो उन्होंने आश्रम, टॉल्स्टॉय आश्रम भी बनाया।
जी।
और जब वो भारत आए, सर आपसे जानना चाहेंगे कि भारत में उन्होंने जो अपना जो सत्याग्रह और चंपारण जो चला, जिसमें उन्होंने असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये सारी जो आंदोलन उन्होंने की, तो ये समानता का अधिकार और सर्वोदय की जो बात थी कि सभी वर्ग को समान अधिकार मिले, इस पर थोड़ा प्रकाश डालेंगे कि उनका कंसेप्ट क्या था, उनका दर्शन क्या था इसके पीछे।
देखिए, गांधी तो बड़े ही बड़े मर्मज्ञ थे जो भारत के जनमानस को सही ढंग से समझते थे। और उन्होंने जो दक्षिणी अफ्रीका से लौट कर आए, भारत के परिवेश को जो ब्रिटिश हुकूमत को भी उन्होंने समझा और भारत के लोगों की समस्या को जो जाना, और गोखले साहब उनके राजनीतिक गुरु थे।
जी।
और गांधी ने उनके संरक्षण में भी और अपने विवेक से देखा कि लोग सैद्धांतिक रूप से तो बहुत काम करते हैं, लेकिन जीवन के वास्तविक धरातल पर उसको उतारते नहीं हैं। समझ बूझ करके उन्होंने राजकुमार शुक्ल के प्रयास से वो चंपारण आए सत्रह में और किसानों की जो स्थिति का उन्होंने देखा और समझा, छः महीने तक रह करके जो प्रोसीडिंग किया, कई किसानों से, राजन बाबू के साथ, ब्रजकिशोर बाबू के साथ अपने बैठ करके सर्वेक्षण करते रहे। तीन खटिया पद्धति के जो है व्यवस्था में किसानों को किस तरह से कष्ट हो रहा था, तो पहला उनका सत्य अहिंसा का पहला प्रयोग था।
जी।
सत्य और अहिंसा पर उनका अटल विश्वास था। वो हर समय कहते थे किसी भी सूरत में हमें आज़ादी उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि साधन की पवित्रता आवश्यक है।
जी।
मैं आपको एक घटना याद दिलाता हूँ कि सविनय असहयोग आंदोलन की शुरुआत उन्होंने किया इक्कीस में, बाईस में चौरा चोरी की घटना हो गई।
पूरे राष्ट्र के नेताओं ने, सुभाष बाबू से लेकर सभी बड़े नेता, कांग्रेस नेताओं ने बापू को कहा, बापू अब तो हमें आज़ादी मिलनी जा रही थी, जनता में एक नया जोश भर गया था, आपने क्यों स्थगित कर दिया?
हम्म। जी, जी।
तो कहा कि सुभाष, अगर ऐसी आज़ादी मिल भी जाए तो हमें नहीं प्राप्त लेनी चाहिए। कैसा भारत होगा आज़ादी के बाद?
हम्म।
एक हिंसक भारत की संकल्पना वो नहीं, वो एक अहिंसक भारत के रूप में देखना चाहते हैं जिसमें शांति, खुशहाली, समता, भातृत्व और न्याय की स्थापना हो सके, ऐसा लोकतांत्रिक मूल्य की स्थापना।
जी। हम्म। जी, बिल्कुल।
और पूरे जीवन गांधी उन मूल्यों के लिए संघर्ष किया और किसी से एकमात्र गांधी बच गया चौरी चौरी घटना, चौरा की घटना के बाद, जो गांधी अडिग नहीं रहे और तुरंत वो अस्पृश्यता, अछूत उद्धार और सामाजिक कल्याण के काम में लग गए, लघु कुटीर उद्योग में। चौरी पूना इसलिए एक घटनाएँ नहीं, प्रति घटनाएँ देखते हैं, खैरा आंदोलन हो या मिल मालिक का हड़ताल का प्रश्न हो, चंपारण में किसानों की समस्या हो, उनको अरेस्ट कर लिया गया, चंपारण में भी कहा सभा नहीं करनी है, कुछ नहीं, लेकिन वो नहीं डिगे, वो अपने आप पर अटल थे।
हम्म। जी, इसमें एक जी, इसमें अगर हम आज के संदर्भ से जोड़ते हैं, जैसा कि आपने कहा कि उन्होंने असहयोग आंदोलन किया और अहिंसक रूप से उन्होंने उस समय के आंदोलन जो होते थे, ये उनका बहुत बड़ा हथियार था कि अहिंसा को वो प्राथमिकता देते थे।
हम्म।
तो ये जो अहिंसा थी वो मन, वचन, कर्म तीनों से थी। लेकिन आज के संदर्भ में अगर हम देखते हैं जो हमारे समाज में हिंसात्मक प्रवृत्तियाँ बढ़ रही हैं, खासकर युवा वर्ग में जो सहिष्णुता की कमी आती जा रही है, सर आपसे जानना चाहेंगे कि कैसे हम आज के परिप्रेक्ष्य में गांधी दर्शन को इस रूप में देखते हैं कि सत्य और अहिंसा आज की युवा पीढ़ी के लिए, आज के समाज में कितना महत्वपूर्ण है?
आज जिस तरीके से पूरे विश्व की बात है, सिर्फ हमारे भारतीय समाज में नहीं, पूरे विश्व में एक हिंसा का वातावरण है और हिंसात्मक प्रवृत्ति बहुत तेजी से बढ़ रही है।
जी।
और इस पूरे विश्व को अगर बचाना है तो हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ गांधी दर्शन, सत्य और अहिंसा, इसको अपनाए बिना हम पूरे विश्व की परिकल्पना भी नहीं कर सकते। और पूरे विश्व को अहिंसा जैसा विचार जो गौतम बुद्ध और महावीर ने दिए हैं भारत को, उस अतीत के जो हमारे विचार और सिद्धांत हैं, महात्मा गांधी ने वर्तमान और वर्तमान भारत के लिए और समकालीन भारत के लिए और पूरे विश्व को बचाने के लिए इतना मौजू है, इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके बिना कल्पना नहीं की जा सकती है।
जी।
और ख़ास तौर से हमारे युवा जो हैं और संपूर्ण विश्व के युवा, उनको असल गांधी के सत्य और अहिंसा के विचारों से परिचित कराना इस कार्यक्रम का उद्देश्य भी है कि वह गांधी के सत्य और अहिंसा के विचार को जानें, समझें और अपने जीवन में उसको आत्मसात करें और एक ऐसे समाज का निर्माण करें जहां हिंसा ना हो, सब प्रेम और सद्भाव के साथ अपने जीवन को जी सकें, सहयोगात्मक रवैया उनके अंदर हो और एक, एक ऐसे समाज का निर्माण जिसमें सबके अंदर प्रेम सौहार्द का वातावरण बन सके।
जी। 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 आपने कहा एक ऐसे समाज का निर्माण जो सर्वधर्म समभाव की वो वकालत करते थे, वो सांप्रदायिक और साम्राज्यवाद के बिल्कुल खिलाफ थे, विरोध में उनका ये था। तो ये सर्वधर्म समभाव, उनका कहना था कि रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीता राम और ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, है ना। तो इसमें मंदिर मस्जिद की स्थापना से ज़्यादा वो समझते थे कि मानवता ही आपका मंदिर है, उसकी स्थापना होनी चाहिए। मानवीय मूल्य के ऊपर उनका बहुत ज़्यादा फोकस रहा है। तो एक जो सर्वधर्म समभाव की भावना हमारे लोकतांत्रिक देश के लिए बहुत ही ज़रूरी है। एक उनकी परिकल्पना थी राम राज्य की, स्वराज की। सर उसके बारे में बताएंगे कि वो किस तरह का अपना देश चाहते थे जिसमें हर व्यक्ति की भागीदारी सुनिश्चित हो सके।
देखिए, बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया कि सर्वधर्म, आज देखते हैं जिस तरह सांप्रदायिकता रूपी जहर पूरे हमारे समाज को, विश्व को गो में जहर फैलता जा रहा है, उस संदर्भ में गांधी का विचार बहुत ही प्रासंगिक है।
जी।
गांधी अपने सत्य के प्रयोग नामक आत्मकथा में साफ लिखा है कि मैं कट्टर हिंदू हूँ, लेकिन इसका तात्पर्य कतई नहीं है कि मैं आप दूसरे धर्मावलंबियों के साथ किसी प्रकार का भेदभाव रखता हूँ। आप पूरे उसके जीवन दर्शन को पढ़ा, Bible, Old Testament, New Testament, John Ruskin की अनटू the last या गीता या जितने भी धार्मिक पुस्तकें हैं पढ़ करके उन्होंने इस निचोड़ पर पहुंचा कि सबसे प्योरिटी ऑफ हार्ट, हृदय की शुद्धता और मानव मानव के प्रति किसी प्रकार का भेदभाव नहीं। तो वो कहते हैं कि सबको सम्मति दे भगवान।
जी। जी।
ये वो व्यक्ति हिंदू, ये नहीं हिंदू मुस्लिम की बात है कि उनका मूल मंत्र है सर्वधर्म समभाव। उनको कहा गया कि राजनीतिक मूल्य जो हैं, जो धार्मिक नैतिक मूल्य पर अगर आधारित नहीं हो तो राजनीतिक बेकार की वस्तु है।
जी जी।
इसलिए अगर राजनेताओं को लोकतांत्रिक मूल्यों को स्थापित करना है तो वो धार, वो नैतिक मूल्य जो गांधी दर्शन है, धार्मिक मूल्य है, धर्म जो धृत धातु से जो धारण करने योग्य है, जो हमें हृदय से कबूल हो, जबरदस्ती थोपी गई धार्मिकता नहीं।
जी। जी द, जी।
इसलिए गांधी का दर्शन जो मानव हृदय को शुद्ध करता है, और गांधी इसी सत्य अहिंसा और धार्मिक सद्भाव के लिए पूरे जीवन संघर्ष किए। उनका जो स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास है, जो जीवन में उन्होंने खुद पहले करके उतारा है, तब किसी को करने को कहा कि पाप से घृणा करो, पापी से नहीं।
जी।
हर एक व्यक्ति के हृदय में कहीं न कहीं अच्छाई का पहलू भी होता है। वह एक दिन पाप करते करते थक जाएगा और उसका हृदय जो है कबूल करेगा कि मैं गलत कर रहा हूँ।
जी। जी।
इसलिए अंग्रेजों का प्रतिकार उन्होंने हिंसा से नहीं, अहिंसा से।
हम्म हम्म।
और आज देखिए पूरी दुनिया जो है हिंसा वातावरण से तंग आकर के अहिंसा के मार्ग पर चलने को सोच रहा है, कोई चारा नहीं बांधता है।
जी।
एकमात्र गांधी है दुनिया का वह मनीषी जो आज भी मर के भी जीवित है।
जी।
इसलिए
अगर हम गांधी दर्शन की बात करते हैं तो इसको हम आर्थिक दर्शन और राजनीतिक दर्शन के रूप में प्रस्तुत कर सकते हैं।
हाँ,
जो आर्थिक दर्शन उनका था, एक ट्रस्टीशिप का सिद्धांत था जिसमें वे चाहते थे कि हर वर्ग में समानता हो, अमीरों में नैतिक उत्थान हो और गरीबों में भौतिक उत्थान हो। तो ये जो सिद्धांत था वो क्या आज के समय में, क्योंकि हमारी जो पीढ़ी है, हमारा जो समाज है वो भौतिकवादी होते जा रहा है और औपनिवेशवाद की तरफ अग्रसर है, तो ये जो सिद्धांत है क्या आज भी प्रासंगिक लगता है आपको?
देखिए, आज देखिए दुनिया जो है इस ग्लो भूमंडलीकरण और आर्थिक उदारीकरण के एज में दुनिया गलाकट प्रतियोगिता में अंधे दौर में भाग रहा है।
जी।
भौतिकता के प्रति दुनिया के तमाम लोगों को ललक काफ़ी बढ़ गई है और गांधी का दर्शन ही है वह उस इस ललक को दूर कर करके और एक समरस समाज और सब लोगों की खाने पीने जीने रहने की व्यवस्था कर सकता है। वो कहते हैं कि भौतिक संसाधनों का संकेंद्रीकरण नहीं होने करने दिया जाए।
जी।
आवश्यकता से अधिक जो व्यक्ति के पास धन या जमीन है वो हरिजन को बांट दो, वह जो असली हकदार है वह तुमको ईश्वर ने धरोहर के रूप में उसकी रखवाली करने का हक दिया है।
जी। जी।
और अपने ट्रस्टीशिप सिद्धांत को इसी रूप में स्थापित करते हैं कि जरूरत से अधिक धर्म ईश्वर की धरोहर है, ईश्वर के जो असली रहनुमा है उनके बीच वितरित कर दो।
जी।
उनका भूदान आंदोलन, सर्वोदय आंदोलन,
जी। आपने सर एक बहुत ही ज़रूरी बात कही कि वो चाहते थे कि विकेंद्रीयकरण हो।
हाँ।
तो ये जो बात है कि उनकी जो पंचायती राज की बात थी, जो उनके मन में परिकल्पना थी कि हमारा राज पंचायती राज हो और विकेंद्रीय सत्ता का विकेंद्रीयकरण हो, तो ये आज के संदर्भ में कितना आपको कारगर लगता है कि इससे वाकई जनता को लाभ मिल रहा है?
देखिए गांव, ठीक ठीक ठीक।
सर आप से थोड़ा सा जानना चाहेंगे।
भारत गांवों का देश है और भारत का गांव आत्मनिर्भर गांव रहा है, स्वावलंबी गांव रहा है। लेकिन जब हमारे देश में सत्रह सौ सत्तावन के बाद ब्रिटिश सत्ता, ब्रिटिश कंपनी स्थापित हुई, तब से सेंट्रलाइजेशन, केंद्रीकृत व्यवस्था जन्म लेती गई।
जी।
और उस केंद्रीकृत व्यवस्था में जो हमारा जो परंपरागत आर्थिक व्यवस्था थी, धीरे धीरे सब चीज ध्वस्त होती चली गई और हम गुलामी को मजबूर हो गए।
हम्म।
हम हैंड टू माउथ, हम सब हैंड टू माउथ हो गए। ऐसे हालत में गांधी ने स्वावलंबन के लिए कहा कि आज़ादी के लिए सबसे पहले जो जरूरत होती है आत्मनिर्भरता, स्वावलंबन, और इसकी परिकल्पना बिना पंचायती राज्य के, आम आदमी के हाथों में सत्ता सौंपने के बिना ये संभव नहीं था।
जी।
गांधी ने इसकी पूरी परिकल्पना की कि हम समाज के अंतिम व्यक्ति को किस तरीके से सत्ता समर्पित करें और वो व्यक्ति खुद को उसको एहसास हो कि सच मैं आज़ाद देश में रह रहा हूँ, एक स्वतंत्र देश में रह रहा हूँ, मेरी अपनी अपना कुछ अस्तित्व है और मुझे समानता, स्वतंत्रता और जो सारे लोकतांत्रिक मूल्य हैं उसके साथ मैं अपने जीवन का निर्वाह कर रहा हूँ।
जी। जी। जी।
और इसी परिकल्पना के आधार पर पंचायती राज व्यवस्था जो हमारे नीति निर्देशक संविधान के चौथे भाग में भी है और सरकार ने इसके लिए कानून भी बनाया, उसको लागू भी किया गया है और भारत भारतीय समाज में ये एक सशक्त संस्था के रूप में उभरी है।
तत्व है। जी। जी, जब हम किसी मूल्य की स्थापना की बात करते हैं तो हम शिक्षा को दरकिनार नहीं कर सकते हैं और गांधी जी का एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट था बुनियादी शिक्षा, जिसको उन्होंने लागू किया और उसमें श्रम का जो आपने बात किया कि जब तक श्रम की शक्ति नहीं होगी, अपना स्वावलंबन नहीं होगा, तो वो संभव नहीं है। तो सर आपसे जानना चाहेंगे कि ये ये जो बुनियादी शिक्षा है, किस प्रकार एक व्यक्ति को लोकतांत्रिक नागरिक बनाने में सहयोग करती है और ये शिक्षा कितनी ज़रूरी है आज के व्यक्तित्व के विकास में?
जी जी।
देखिए, गांधी बुनियादी शिक्षा को अपने गाँव में लघु और कुटीर उद्योग से भी जोड़ कर देखते हैं।
जी, जी, बिल्कुल।
उसमें चूँकि व्यक्ति की आर्थिक स्वावलंबता भी छिपी हुई है और ज्ञान का जो शिक्षा के माध्यम से अंधकार से प्रकाश में की ओर ले जाने की बात है, तो वो ऐसी शिक्षा, बुनियादी शिक्षा की परिकल्पना परिकल्पना किया था जिसके माध्यम से आदमी सिर्फ सही और गलत में अंतर ही नहीं कर पाए, बल्कि अपना पेट भरने के लिए अपने बदन पर कपड़ा जुटाने का साधन भी जुटा पाए।
जी। जी।
इसलिए वो तकनीकी शिक्षा जो उनका पेशागत शिक्षा है, भारत की वर्ण वर्ण व्यवस्था के तहत जो निर्धारित कर्म है, उन पेशों को भी, भी ध्यान में रखते हुए और वास्तविक शिक्षा को गाँव स्तर पर ही प्राप्त कर लें और बुनियादी शिक्षा के माध्यम से वह आत्मनिर्भर भी हों और सहज ज्ञान भी प्राप्त हों, जिससे वह सत्य अहिंसा के मार्ग पर चलकर राष्ट्र निर्माण में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह कर सके।
जी, तो आज के संदर्भ में अगर गांधी दर्शन को देखते हैं, जो हमारी सबसे विकट समस्या उभर कर आ रही है वो है पर्यावरण। तो गांधी दर्शन पर्यावरण के बारे में क्या कहता है? क्योंकि गांधी जी स्वच्छता पर बहुत ध्यान देते थे और प्रकृति के साथ सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने पर भी उनका बहुत ही ज़्यादा ध्यान था। तो हम आज के संदर्भ में जब गांधी दर्शन की बात करते हैं तो पर्यावरण को किस प्रकार अच्छा सा बनाया जा सके और प्रकृति के साथ कैसे रहा जाए, सर इसके बारे में बताएँगे।
गांधी का पर्यावरण के संबंध में जो विचार हैं, जब हम चंपारण विजिट को देखते हैं, उनके चंपारण सत्याग्रह हुआ, गांधी मुजफ्फरपुर होते हुए चंपारण पहुँचे, तो जो वहाँ पे लोगों के ख़ास तौर से एक कुआँ के पास गए वो, और कुआँ पे देखा कि चारों तरफ गंदगी फैली हुई है। तो जब गंदगी को देखा तो उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर पहले उसकी सफाई की, लोगों को बताया स्वच्छ कैसे स्वच्छ भारत बनाया जाए, जो आज हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छ भारत अभियान चला रहे हैं और जागरूकता लाने की कोशिश की जा रही है पूरे भारत में कि भारत हमारा स्वच्छ बने।
जी।
इसकी परिकल्पना महात्मा गांधी ने 1917 में की थी बिल्कुल, और वहाँ पे चंपारण सत्याग्रह के मौके पे ख़ास तौर से उन्होंने इसके लिए एक अभियान चलाया बिल्कुल, और लोगों में औरतें कैसे साफ कपड़ा पहने। एक औरत को उन्होंने कहा कि औरत इतना गंदा कपड़ा क्यों पहने हुई है, तो उस औरत ने कस्तूरबा बाई को अपने घर में खींच करके ले गई और बोली कि चलो मैं देखो मेरे घर में कहाँ कप, पेटी और सब कुछ दिखाई, कहाँ मेरे पास कपड़े हैं कि मैं साफ कपड़े पहनूं।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये एक भारतीय समाज की आर्थिक दुर्दशा भी बता रही थी और स्वच्छ का जो कॉन्सेप्ट है, कहाँ से कैसे नहाए, कैसे कपड़े बदलें, तो एक जो दशा हमारी समझ में वो भी दशा आ रही है, लेकिन गांधी की कोशिश भी हमें समझ में आ रही है।
जी, जी।
गांधी स्वच्छ देखना चाहता है, लेकिन हमारे पास स्वच्छ रहने की व्यवस्था उस वक्त नहीं थी।
जी।
दूसरी बात, जहां भी देखेंगे, जहां भी टॉयलेट फ्री, हम शौचालय बनाने की बात हो रही है, गांधी का अपना एक अलग कॉन्सेप्ट था उसके बारे में।
जी।
गांधी कहते थे कि अपने साथ खुरपी लेके साथ चलो, जाओ टॉयलेट जहां करना है करो, लेकिन उस पर ऊपर से मिट्टी डाल दो तो वो फिर खाद का भी काम कर जाता हो, गंदगी भी समाज में नहीं फैलती।
हम्म। जी।
तो गांधी का जो स्वच्छता अभियान है, फिर गांधी पेड़ पौधे लगाने पे बड़े वो मशीनीकरण के विरुद्ध थे, हाई जिससे पर्यावरण प्रदूषित होता है, तो हमारा एयर, वाटर एंड लैंड, ये तीनों को वो पॉल्यूट पॉल्यूशन फ्री बना के रखना चाहते थे, प्रदूषण रहित बना के रखना चाहते थे।
जी।
तो इसलिए हथकरघा की, की तरफ की जिससे धुआं ना निकले, बड़ी चीज़ों का मशीन, बड़ी मशीनों का इस्तेमाल हम ना करें जिससे हमारा पूरा वायुमंडल प्रदूषित हो जाए। और पेड़ पौधे तो थे, पेड़ पौधों की उस समय कमी नहीं थी, लेकिन पेड़ पटने पेड़ पेड़ पौधे कटने शुरू हो गए थे, क्या कि विकास की जो अंधी प्रक्रिया में हम लोग इतने आगे बढ़ गए थे, बढ़ते जा रहे थे, तो उस पर उनकी एक चिंता थी।
हम्म। जी।
पूरा आप हिंद स्वराज को पढ़ें तो उसमें पूरी उस पूरी बात इसमें डिटेल से लिखी है।
जी।
और हम सबको, सब तमाम नौ अपने नौजवान बच्चों को मैं कहना चाहूंगा कि गांधी की वो पतली सी किताब सबको पढ़नी चाहिए।
जी। तो मुझे लगता है कि सर बहुत सारी बातें आप लोगों ने बताई हैं, जो सबसे ज़रूरी बात जो मुझे लग रही थी कि एक जो साधन और साध्य की बात आपने बताई कि उसकी पवित्रता होनी बहुत ज़रूरी है। तो मैं चलते-चलते ये चाहूँगी कि आप हमारे आने वाली पीढ़ी, जो हमारा समाज है, उसको ये बताएं कि ये साधन और साध्य, इसकी पवित्रता, मन की पवित्रता कितना ज़रूरी है। इसको उदाहरण से बताएं कि हमारा साधन कैसा होना चाहिए और साध्य कैसा होना चाहिए।
देखिए, गांधी जी इस चीज़ पर अटल रहे पूरे जीवन कि साध्य और साधक दोनों में पवित्रता होनी चाहिए। साधन का मतलब साध्य का मतलब है कि हमारा उद्देश्य क्या है और उसके प्राप्ति के जो तरीके क्या हों, इसको साध्य साधन कहते हैं।
जी।
तो उद्देश्य अगर हमारा पवित्र है तो साधन भी उसके प्राप्ति के पवित्र होने चाहिए।
जी, क्योंकि आजकल की जो पीढ़ी है वो जल्दी से जल्दी सफल होने के लिए वो कोई भी साधन इस्तेमाल कर सकती है।
नहीं, और इसीलिए वो, वह समाज जो है दिग्भ्रमित है, फिर गांधी की ओर लौट रहा है, क्योंकि गांधी चाहते तो चौरी चौरा ऐसी घटना करके आज़ादी जल्द ही ले सकते थे, लेकिन वह अहिंसक भारत नहीं, अहिंसक भारत इसलिए कि वह दूरदृष्टि उनका था और इसमें अस्थायित्वपन था, इसमें हृदय में परिवर्तन था और हिंसा और मारकाट किसी भी स्थिति में पा, इसलिए आज जो लोग किसी ढंग से बिना पढ़े हुए लोग चाहते नौकरी बिना कमाए हुए धन आ जाए, उसमें गांधी मूल्य और गांधी दर्शन ही एकमात्र उपाय है जो व्यक्ति को उस और ले साध्य साधन की पवित्रता संतोषम परम धर्म पर ले जाता है।
जी। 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 हुँ। जी। जी।
और गांधी इस भौतिक लौलिपता के युग में एक रास्ता बचता है जो सबको भाईचारे के साथ जीने का मौका और रहने का मौका देता है।
जी, भाईचारगी, सौहार्द, समानता, स्वतंत्रता, इन सारे मूल्यों को साथ में समेटने वाले गांधी जी, जिन जो एक चिंतक भी थे, एक दार्शनिक भी थे और जिन्होंने मन की पवित्रता, हृदय की पवित्र पवित्रता पर ज़्यादा बल दिया।
यस यस
तो हम उनके दर्शनों को, उनके चिंतन को अध्ययन करें और अपने अंदर आत्मसात करके अपने जीवन को भी सुंदर और अपने समाज को भी सुंदर बना सकें, यही हम आशा करते हैं। आप लोग स्टूडियो में और इतनी अच्छी जानकारी दी हमारे दर्शकों को, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
दर्शकों, आपसे हम विदा लेते हैं, नमस्कार।
Thank you.